वैद अवैद माता पिता द्वारा जनम के तुरंत वाद त्याग दिये गए बच्चों के लिएक शेत्री अस्टाल हमीरपुर ने अनुखी पहल की है और इसके चलते अस्टाल परिश्वर में ही सिशु पालना के इंदर स्थापत किया गया है जिसमें इस तरह के बच्चों क रख कर केबल मातर साथ लगती घंटी को बजाना है इसके बाद घंटी बसते ही सूचना नर्स को मिलेगी और शिशु को बाड में भटी करवाने के बाद राज्य दक्त ग्रेहन अजनसी के पास विचवाया जाएगा इस पहल से यहां वहां फैंके जाने से बच्चों की जा अस्ताल के कमरा नंबर 306 में स्थापित किया गया है इस केंदर को खोलने का मुख्या उदिश्य उन शिश्यों की देखवाल तथा उन्हें पालन पोशन की सुब्धा पर दान करना है जो वैद अवैद माता-पिता द्वारा त्याग दिये जाते हैं तथा ऐसे स्थानों प रखे गे इस पालने में ऐसे बच्चों को डालना होगा तथा उसके साथ लगी घंटी के वटन को दवाना होगा जो कमरा नंबर 302 में बचेगी उसके बाद उस कमरे में बैठी नर्स को सूचना हो जाएगी कि कोई त्यागा हुआ बच्चा पालने में पहुंच चुका है वटनर्स बच्चे को अपने स्पूर्द लेगी तथा उसे शिशु वार्ड में भरती करवा देगी उन्होंने कहा कि इसके बाद बच्चे को राज्य दक्त ग्रेहन अजंसी के पास फेज दिया जाएगा तथा बच्चे को गोद लेने की प्रक्रिया नियमा अनुसार अमल में लाए जाएगी उन्होंने आम लोगों से आगरे किया है कि जब कभी ऐसा शिशु देखें या त्याग ना चाहें तो उसे इस शिशु पालना के अंदर में पहुंचाना से निश्चित करें यह एक वेलफियर डिपार्टमेंट के सहयों से एक क्रेडल बेबी पॉइंट खोला गया है यानि कि पॉइंट वहां कोई जैसे अन्नोन लोग कोई जैसे कई बार ऐसे होती है कोई अन्नोन प्रेगनेंसी होती है जिसको कोई रिवील नी करना चाहते है कोई अन्मेरिट की कुछ इस दरा के जो लोग होते हैं जो बच्चों को इदर उतर जाडियों में फेंक जाते हैं या कहीं ऐसी जगह पे नालों में या कहीं दबा जाते हैं तो उनके लिए हमने एक कमरा खोला है with the help of welfare department वहां एक पालना लगा होगा ऐसा है कि अगर इसमें कोई भी बेबी पालना basically है और उसमें थोड़ा सा हमने बच्चे के कुछ warm कपड़े और उसके it is so well अभी तक it is under process basically इसके अंदर पालना लगेगा उसमें एक घंटी होगी और जैसे ही इसमें कोई बेबी को छोडता है तो उसके बाद वो रिंग हमारे concerned staff के वहां बच जाएगी तो वैसे त क्योंकि वो एक secret type की चीज है पर जैसे ही बेबी छोड़के कोई जाएगा तो एक बेल बजेगी और वो उस बेल से हमारे staff को पता चल जाएगा कि किसी ने कोई बच्चा छोड़ा है